नमस्कार फ्रेंज, मैं हूँ इस्ट्रॉलिजर और वास्तो कंसाल्टन्ट डिधी बहल एक महिने में तीन ग्रहन पड़ रहे हैं ग्रहन के दोरान कहा जाता है कि खाना ना खाए आज मैं आपसे इसी के बारे में बात करें आयूर्वेद जो की वेदों का ही हिस्सा है और जो की बहुत डीटेल में बताता है कि किस तरह के खाने होते हैं कितने तरह के होते हैं, किस समय क्या खाना खाना चाहिए और खाने का हमारे शरीर पे, हमारे स्वास्त पे और हमारी सोच पे क्या असर होता है अब आयूर्वेद ने खानों को दो काटेगरी में डिवाइड किया हुआ है तामसिक और सात्विक लोग अकसर ही समझते हैं कि सात्विक खाना वेजेटेरिन है और तामसिक खाना जो है वो नॉन वेजेटेरिन है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बहुत से vegetarian खाने भी हैं जो की तामसिक की category में आते हैं जैसे की lesson सात्विक खाना भी जो है अगर सही से उसका सही temperature पे ना रखा जाए या उसको काफी देर तक consume ना किया जाए तो वो तामसिक की category में आ जाता है हम जो खाना खाते हैं उसका असर सीधा हमारे शरीफ और स्वास्त पे तो होता ही होता है पर हमारी सोच पे भी होता है अब जब ग्रहन पड़ता है तो उस समय का जो महौल होता है उस समय का जो वातावरण होता है उसमें जो है bacteria जल्दी से develop हो सकते हैं उस समय जो है खाना जो है वो बहुत जल्दी degenerate हो जाता है degenerate मतलब उसमें जो उसके जो nutrient values हैं उसमें जो postic उसके जो तत्वे हैं वो बहुत जल्दी खत्म हो जाते हैं As a result जो सात्विक खाना है उसमें तामसिक qualities जल्दी develop हो जाती है और जैसा मैंने कहा कि जिस तरह का हम खाना खाते हैं उसका असर हमारी सोच पे और हमारे शरीर पे भी होता है और तामसिक खाने का असर इतना पॉजिटिव हमारे शरीर पे खास करके हमारी सोच पे नहीं होता है इसलिए कहा जाता है कि ग्रहन के दौरान खाना ना खाए लोग जानते भी हैं तुलसी को हमारे यांद देवी का दर्जा दिया गया है तुलसी के पत्ते में बहुत सी qualities होती है बहुत सी nutrient values होते हैं तो ग्रहन के दोरान यदि आप खाने पे तुलसी का पत्ता रखेंगे तो जो उसका सात्विक नेचर है वो maintain रहेगा मतलब उसमें bacteria जो है वो जल्दी नहीं लगेंगे इसी लिए कहा जाता है कि तुलसी का पत्ता रखेंगे तो फ्रेंज ये कारण है कि ग्रहन के दोरान खाने के लिए मना किया जागे